सपने भी हैं, इरादे भी हैं, फिर भी आप वहीं क्यों हैं? पता नहीं चलता वक्त कहाँ चला जाता है। पूरा दिन बिजी रहते हैं, पढ़ाई धेले भर की नहीं करते और फिर तनाव में चले जाते हैं। 24 घंटे भी हमें कम पड़ते हैं। कहीं ना कहीं लगता है अगर कुछ और समय होता तो थोड़ा पढ़ लेते। आज मैं आपको एहसास कराऊंगा कि आपका टाइम कहाँ जाता है, टाइम आपका कहाँ वेस्ट होता है। Hello, I am CA Sachin Gupta, teacher cum motivator. आज मैं आपको कोई ज्ञान नहीं बांटूंगा, मैं आपको बताऊंगा टॉप 5 टाइम ड्रेनर जो आपके टाइम को बर्बाद करते हैं। अगर आपने वो टाइम ड्रेनर समझ लिए तो कहीं ना कहीं आप टाइम मैनेजमेंट स्किल सीख जाएंगे। आइए हम बात करते हैं पहले टाइम ड्रेनर की, doing for people what they should do for themselves. लोगों के लिए वो करना जो उन्हें खुद करना चाहिए। इसका मतलब क्या है? आप लोग बड़ी जल्दी मम्मी पापा के रोल में आ जाते हैं, कहीं किसी को परेशान देखते हैं या उसने मदद नहीं भी मांगी तब भी बीच में कूद जाते हैं और सारा अपना कीमती समय उनके ऊपर लगा देते हैं। मैं आपको इसके कुछ एग्जाम्पल देना चाहूंगा। छोटे भाई बहन हैं, उनको स्कूल का होमवर्क मिला, अपना तो छोड़ दिया, उनकी किताबों के अंदर घुसकर उनको पढ़ाना शुरू कर दिया। पेरेंट्स वर्किंग हैं, बिजनेस हैं या बड़े भाई बहन हैं, उनके लिए प्रेजेंटेशन बनाना, मैं ये नहीं कह रहा ये गलत है, लेकिन अपनी पढ़ाई छोड़कर उनके लिए प्रेजेंटेशन बनाना, उनके लिए गूगल पे चीजों को सर्च करना, उनके लिए मेल्स वगैरह करना, उनके मेल्स बॉक्स चेक करना, तो आपका टाइम वहां जा रहा है। जो काम उन लोगों को करना चाहिए, काम आप कर रहे हैं। दूसरा time drainer, answering every question themselves without wasting time. इसका मतलब आप कोई ना कोई ग्रुप के अंदर होंगे, वो ग्रुप आपने पढ़ाई के लिए बना रखा है। जब आप उस ग्रुप के ऊपर जाते हैं आपको तसल्ली मिलती है, भाई मैं टाइम वेस्ट नहीं कर रहा, चाहे वो टेलीग्राम ग्रुप हो चाहे व्हाट्सएप। अब उसमें किसी दोस्त ने क्वेरी पूछी, बस आप क्या करते हैं, फटाफट वहां कूद जाते हैं और उस क्वेरी का आंसर करना शुरू कर देते हैं। इससे होता क्या है, आपने जवाब दिया, अब वो दोस्त उस जवाब में भी सवाल ढूंढ लेता है, वो उसके ऊपर 4 सवाल और पूछ लेता है, तो आप कहते हैं चलो अब तो शुरू हो गया, अब तो मैं जवाब देता ही रहूंगा और सारी क्वेरी का आंसर अगर मैं ही करूं तो मेरी छाती तो शाम तक कितनी चौड़ी हो जाएगी मैं बता ही नहीं सकता। तो आप क्या कर रहे हैं, हर क्वेरी का आंसर देने के लिए बीच में कूद पड़ते हैं, जबकि आपसे स्पेसिफिक उस दोस्त ने नहीं पूछा है। इससे होगा क्या, वो कल पूछेगा आप कल बताएंगे, वो परसों पूछेगा आप परसों भी बताएंगे, वो पूछता रहेगा आप बताते रहेंगे, और आपकी पढ़ाई कहां गई, भाड़ की भट्टी में गई, आप खुद पढ़ नहीं पाएंगे। Third, mindlessly wasting time on social media.
सोशल मीडिया आजकल के टाइम में बहुत जरूरी है, उससे आपको अपडेशन मिलता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका एक टाइम सेट होना चाहिए। पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, मैक्स टू मैक्स आप एक टाइम अलॉट कीजिए। उस टाइम के अंदर अपने सोशल मीडिया को ओपन कीजिए। आपने जो चीज उसके अंदर करनी है, कुछ मैसेज देखने हैं, पोस्ट देखनी है, सर्फिंग करनी है, वो करियर वहां से बाहर आइए। अगर आप चौबीस घंटे फोन अपने हाथ में रखेंगे, कभी इंस्टाग्राम, कभी व्हाट्सएप, कभी फेसबुक, तो होगा क्या, आप वहां पे पांच मिनट के लिए जाएंगे, लेकिन जब आप वहां से बाहर निकल आएंगे तो आपका दिमाग वहीं पे रहता है और आप दूसरे कामों में कंसंट्रेशन नहीं लगा पाते हैं। तो सोशल मीडिया को एक लिमिटेड टाइम दीजिए, आप सोशल मीडिया को यूज कीजिए, सोशल मीडिया को यूज ना करने दें अपने आप को। आजकल हो क्या रहा है, सोशल मीडिया आपका यूज कर रहा है। Next, fourth, spending time with negative people with negative discussion. ये डबल नेगेटिव हो गया, एक नेगेटिव पीपल, एक नेगेटिव डिस्कशन। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ग्रुप पर आ जाते हैं या फोन कॉल पे आ जाते हैं, मिलने के लिए आ जाते हैं, उनका जो परसेप्शन है वो नेगेटिव परसेप्शन है और वो नेगेटिव परसेप्शन के लोग आपके साथ नेगेटिव डिस्कशन में इन्वॉल्व होते हैं। उनके पास एग्जाम्पल होते हैं, तर्क होते हैं, वितर्क होते हैं, उनके पास तरह तरह के एग्जाम्पल्स होते हैं। आप कह सकते हैं उन्होंने पीएचडी कर रखी है, वो आपको पूरी लिस्ट दे देंगे, इन इन लोगों ने इस इस दिन इतनी इतनी मेहनत करी और उनको मिला क्या, कुछ भी नहीं। और ये वो लोग हैं जो कुछ नहीं करते फिर भी मालामाल हैं। तो ये हो क्या रहा है, वो नेगेटिव पीपल आपके दिमाग को खराब कर रहे हैं। उनके जाने के बाद अब उनके विचार आपके दिमाग में बैठ जाते हैं, आप उनके बारे में सोचते हैं और आप भी ये चीज अपने सर्कल में आगे शेयर करते हैं। मेरे हिसाब से पढ़ाई लिखाई से कुछ नहीं होगा। आप देखो ये लोग, इन्होंने पढ़ाई करी, इनको मिला क्या, कुछ भी नहीं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बड़े पढ़ा बगैर पढ़ाई करे कहां तक पहुंच गए हैं। तो आप इन लोगों को अवॉइड करो। मैं आपको बोलता हूं, choose your company very wisely, you are in a professional course. आप अपनी कंपनी बहुत ध्यान से चूज कीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूं, you are always the average of five with whom you spend most of the time. आपके जो पांच दोस्त जिनके साथ आप अपना मैक्सिमम समय बिताते हैं, आप उसका एवरेज हैं। अगर वो पांच दोस्त पढ़ाई लिखाई में बेहतरीन हैं तो नो डाउट आप भी एक रैंक होल्डर बनके दिखाएंगे, और अगर वो निखट्टू हैं तो छठा नंबर आपका है। आप इस बात को ध्यान रखिएगा। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल, एक छोटी सी कहानी आपको बताता हूं। चार दोस्त थे, एक नंबर के पियक्कड़। <clears throat> उस ऑफिस में एक पांचवा बंदा भी था जो बड़ा शरीफ, निहायती, टाइम से आना, टाइम से जाना, घर बार, दोस्ती यारी कुछ भी नहीं। तो उस दोस्त का संपर्क उन चार दोस्तों से हो जाता है जो शाम को ऑफिस के बाद किसी रेस्टोरेंट में जाके बैठते हैं, वहां पे जाके पीते पिलाते हैं। तो वो पांचवा दोस्त भी उनकी कंपनी में आ गया और उनके साथ वहां चला गया। अब वो चार दोस्त कहते हैं, भाई तू लेगा? ये कहते हैं नहीं नहीं मैं तो नहीं लूंगा, मैं तो नींबू पानी लूंगा। अब नींबू पानी ले लिया, वो चार अपने पीने में लग गए।
अगले दिन दोबारा वही कहानी, वो सारे ऑफिस के बाद रेस्टोरेंट में चले गए। अब उसमें से चार दोस्त में से एक बोल पड़ा, अगर तू नहीं लेगा तो हम भी नहीं लेंगे। वो कह रहे नहीं नहीं तुम लो, तू नहीं लेगा तो हम भी नहीं लेंगे। बड़ी मुश्किल से उनको मनाया और मनाने के बाद अब वो चार पी रहे हैं और ये अपना दोबारा नींबू पानी। तीसरे दिन दोबारा पहुंच गए। अब वो कहते हैं भाई तू नहीं लेगा तो हम नहीं लेंगे। वो कह रहा है चल कहने को एक घूंट ले लेता हूं, और एक घूंट लेके ग्लास रख दिया। भाई साहब चौथे दिन वो जो शरीफ दोस्त था वो कहता है आज बोतल भाई खोलेगा। तो कहने का मतलब यह है इट इज योर कंपनी जो डिसाइड करती है कि आप क्या हैं और आप क्या बनने जा रहे हैं। Last fifth, always remain in thinking stage. आप हमेशा सपनों में रहते हैं, सोचने की स्टेज में रहते हैं। समस्या यह है आप पढ़ना चाहते हैं लेकिन आपको समझ नहीं आता पढ़ाई कहां से शुरू करें। हमें एक ग्रुप देना है, दो ग्रुप देने हैं। अगर डिसाइडेड है तो उसमें इतने सब्जेक्ट्स हैं, हम किस सब्जेक्ट से शुरू करें, उस सब्जेक्ट में इतने सारे चैप्टर्स हैं, किस टॉपिक से शुरू करें। और जब शुरू करने बैठते हैं अगर थोड़ा बहुत एक आध सवाल नहीं निकलता तो मोटिवेशन टूट जाता है और कहते हैं छोड़ो अब इसको हम कल पे डाल देते हैं, कल देखेंगे। इसका सबसे अच्छा तरीका है टू डू लिस्ट। आप अपनी टू डू लिस्ट बनाइए, उसमें लिखिए अपने डेली टारगेट्स और रात को चेक कीजिए क्या आप वो टारगेट्स अचीव कर पाए हैं। अगर नहीं तो उनका कारण ढूंढिए और उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। ये पांच टाइम ड्रेनर हैं, अगर आपने इसके ऊपर काबू कर लिया डेफिनेटली मैं आपको बताता हूं सक्सेस आपसे दूर नहीं है। आपको एक बात समझनी होगी, time is not main thing, it is the only thing. So always mind your business. अपने काम से काम रखो और आपका काम पढ़ाई करने का है, सिर्फ पढ़ाई ही आपको करनी है कुछ टाइम तक, और उसके बाद सारी जिंदगी आपको उस पढ़ाई के बेसिस पे सक्सेस मिलता रहेगा। Thank you very much all of you. मैं बड़ी जल्द आपके साथ एक दूसरे वीडियो में आऊंगा और आपको कुछ नई टिप्स दूंगा। Thank you.